Hello Dosto, Namskar. आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Chopra education और मैं हूं Harsahay Chopra. सबसे पहले तो दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। मैं लक्ष्मी माता से ये कामना करता हूं कि आपका 2020 में अच्छे medical कॉलेज में एडमिशन हो और आप अगली दीपावली medical कॉलेज में ही सेलिब्रेट करें। बहुत से स्टूडेंट को सेना में Service करने का सपना होता है। मैं आपको इस वीडियो के जरिए यह बताऊंगा कि Military में medical फील्ड में ट्वेल्थ पास करने के बाद आप कौन-कौन सी पोस्ट पर Service कर सकते हैं, इनके लिए एडमिशन कैसे लें, आर्मी द्वारा कौन-कौन से कोर्स कौन-कौन से इंस्टीट्यूशन से करवाए जाते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, सेना में medical और Dental कोर दोनों होती हैं। इनमें आर्मी के द्वारा एमबीबीएस, एएफएमसी यानी armed forces medical college Pune व ACMS army college of medical sciences New Delhi द्वारा करवाया जाता है। दोनों में एडमिशन neet के थ्रू होता है। एएफएमसी में एडमिशन के लिए आपको neet का रिजल्ट आ जाने के बाद एमसीसी पर रजिस्ट्रेशन करना होता है और उसके बाद एएफएमसी द्वारा लिस्ट निकालने के बाद में स्क्रीनिंग टेस्ट व इंटरव्यू के जरिए NEET score plus screening test के आधार पर मेरिट तैयार करके एएफएमसी से एमबीबीएस करवाया जाता है। इसमें टोटल 150 सीट्स हैं, जिसमें बॉयज़ और गर्ल्स दोनों एडमिशन ले सकते हैं। एएफएमसी में एडमिशन कोई भी neet क्वालिफाई कैंडिडेट ले सकता है। एएफएमसी से एमबीबीएस करने के बाद कैंडिडेट को सेना में ही एज ए डॉक्टर Service करनी होगी। अगर कोई स्टूडेंट एएफएमसी से एमबीबीएस करने के बाद सेना में Service नहीं करना चाहता तो एडमिशन के टाइम पर बॉन्ड में भरी हुई राशि कैंडिडेट को डिपॉजिट करनी होती है। Acms से एमबीबीएस करने के लिए कैंडिडेट के पेरेंट को आर्मी में Service जरूरी है, या तो वो Service कर रहे हों या फिर रिटायर हो गए हों। Acms एक प्राइवेट कॉलेज है जो आर्मी वेलफेयर द्वारा संचालित की जाती है। इसकी फीस तीन लाख रुपए पर ईयर नियर बाई रहती है। Acms से एमबीबीएस करने के बाद सेना में Service करने का कोई बाध्यता नहीं है। इसमें इसमें एडमिशन भी neet के थ्रू ही होता है। इसमें हंड्रेड सीट्स हैं और आईपी यानी इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी से ये एफिलिएटेड है और neet स्कोर पर इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी द्वारा काउंसलिंग करवाकर इसमें एडमिशन दिया जाता है। तो दोस्तों, ये तो हो गई एमबीबीएस के बारे में बात जो एएफएमसी व Acms द्वारा करवाया जाता है। अभी हम बात करेंगे बीडीएस की। तो जिस प्रकार से Acms से एमबीबीएस करवाया जाता है, उसी प्रकार से आर्मी वेलफेयर द्वारा बीडीएस के लिए Acds यानी army college of dental sciences द्वारा कोर्स करवाया जाता है। इसमें टोटल बीडीएस की 40 सीट्स हैं। इसमें 34 सीट्स जिनके पेरेंट्स आर्मी में Service कर रहे हैं या फिर रिटायर्ड हो चुके हैं उनके लिए रिजर्व हैं और सिक्स सीट इसमें स्टेट के लिए रिजर्व हैं। इसमें एडमिशन neet के स्कोर पर ही होता है और स्टेट अथॉरिटी द्वारा करवाया जाता है। कॉलेज तेलंगाना स्टेट में है, इस कारण इसमें admission Kanoji Narayan Rao university of health sciences द्वारा करवाया जाता है। इसमें भी अगर आप Acds के बीडीएस कोर्स करते हैं तो आपको सेना में Service करने की कोई बाध्यता नहीं है। इसकी फीस दो लाख नब्बे हज़ार के नियर बाई पर ईयर है इसकी। neet का रिजल्ट आ जाने के बाद तेलंगाना स्टेट की काउंसलिंग के टाइम पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं बीडीएस के लिए। तो इस प्रकार से आप सेना के इंस्टीट्यूशन में एमबीबीएस और बीडीएस कर सकते हैं। अभी हम इसमें बात करें आगे, हम जो दूसरा कोर्स है वो BSc Nursing है। तो ये गर्ल्स कैंडिडेट के लिए कोर्स करवाया जाता है BSc Nursing कोर्स, और इसमें ऑफिसर पोस्ट पर डिप्यूट किया जाता है। ट्वेल्थ पास करने के बाद में पीसीबी यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी करने के बाद 10 नवंबर के आसपास इसके रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाते हैं, जो आर्मी की website join Indian army dot nic dot in पर रजिस्ट्रेशन करना होता है। इसके बाद में एडमिट कार्ड इसके दिसंबर मंथ में आते हैं और जनवरी फरवरी में ये आर्मी के इंस्टीट्यूशन द्वारा एग्जाम ली जाती है। इसमें टोटल इसके छः इंस्टीट्यूशन हैं और इन छः इंस्टीट्यूशन में टोटल 160 सीट्स हैं। ये सारे गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन हैं। इसकी फीस काफ़ी कम होती है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप सेना के इंस्टीट्यूशन में एमबीबीएस, बीडीएस व BSc Nursing कोर्स कर सकते हैं। अगर आपने medical के कोर्स अन्य इंस्टीट्यूशन से कर रखे हैं तो आर्मी में समय समय पर वैकेंसी निकाली जाती है। आप join Indian army dot nic dot in की वेबसाइट पर चेक करके आप Service के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप डॉक्टर, कंपाउंडर, फार्मासिस्ट की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी थी कि किस प्रकार से आपने सेना में ट्वेल्थ के बाद में medical कोर्स करना है, किस प्रकार से आप सेना में सेवा कर सकते हैं। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में नई वीडियो में, तब तक लेते हैं आपसे विदा। जय हिंद।